श्री हरि Nityakarmpujaprakash इस पुस्तक का नाम है और इस पुस्तक के लेखक पंडित लाल बिहारी मिश्र जी हैं। इस पुस्तक से बड़े-बड़े विद्वान कर्मकांड पूजन कराते हैं, यज्ञ हो, अनुष्ठान हो, ये सब में ये सब पुस्तकों से बड़े-बड़े विद्वान जन अपने पूजा पाठ कराते हैं। देखिए, किसी भी कर्मकांड में सबसे पहले गणपति और गौरी जी का पूजन का विधान बतलाया गया है। इसके पीछे कहानी भी है कि सबसे पहले भगवान में गणेश जी का ही पूजन क्यों किया जाता है। तो आइए हम लोग जानते हैं कि पूजन, पूजा में जो वस्तु विद्वान न हो उसके लिए मनसा परिकल्प्य समर्पयामि कहा जाता है। मनसा यानी मन में उस वस्तु को आप ले लें और उसे समर्पयामि प्रभु के या चरण में समर्पयामि कहें। जैसे आभूषण के लिए आभूषणम मनसा परिकल्प्यम समर्पयामि। इसी तरह मन में अगर जो वस्तु पूजा के समय विद्वान न हो तो उस समय उस मन, उस वस्तु को अपने मन में रखकर प्रभु के श्री चरण कमलों में समर्पण कर देना चाहिए। मन से, मनसा परिकल्प समर्पयामि। तो आइए भगवान गणेश का ध्यान कैसे करना चाहिए। तो हाथ में अक्षत लेकर ध्यान करें। ये जो किताब है, इस किताब में कब, क्या और कैसे किस भगवान को पूजन करना है, किस मंत्र के द्वारा करना है, ये सब इस पुस्तक में हमें विद्वान है। तो हाथ में अक्षत फूल लेकर भगवान गणेश का ध्यान किया जाता है। ध्यान का मंत्र ये सब है। यहाँ तक ध्यान का मंत्र बतलाया गया है। और उसके बाद आता है, जब ध्यान हो जाए तो यहाँ से खत्म करके उसके बाद पुनः हाथ के अक्षत गणेश जी पर चढ़ा दें। जो आपके हाथ में अक्षत बचा हो वे ध्यान करने के बाद, इस मंत्र को पढ़ने के बाद ध्यान करके जो अक्षत आपके हाथ में हो उस अक्षत को गणेश जी के श्री चरणों में चढ़ा दें। फिर अक्षत लेकर गणेश जी की दाहिनी और गौरी जी का आवाहन करें। यानी कि जो अक्षत आप गणेश जी का ध्यान किए थे, जिस अक्षत को लेकर, वह अक्षत उनके श्री चरणों में चढ़ाकर पुनः अक्षत लेकर उनके दाहिनी और विराजमान गौरी जी का आवाहन करें। तो गौरी जी का आवाहन इन मंत्रों से किया जाता, इन मंत्रों से गौरी जी का ध्यान करना चाहिए।
और इस मंत्र से भगवान को प्रतिष्ठित कर देना चाहिए। ये सब मंत्र पढ़कर। और प्रभु को गौरी जी और गणेश जी के इस मंत्र को पढ़कर आसन के लिए समर्पित कर दें। और अनेक प्रकार के पाद, अर्घ, आचमन, स्नान, पुनः आचमनीय, ये सब मंत्र के द्वारा कहकर उनके ऊपर जल चढ़ा दें। दूध स्नान करना हो, दूध स्नान कराना हो तो इन मंत्रों के द्वारा भगवान को दूध स्नान कराएँ। ये जो मंत्र आपको दिखलाया गया है और यहाँ पे आप जो देखते हैं कि यजुर्वेद है तो यजुर्वेद से इस मंत्र को लिया गया है। बड़े बड़े विद्वान इसे वैदिक मंत्र भी कहते हैं इसे, क्योंकि इसे वेद से लिया गया है, इसलिए ये सब मंत्र को वैदिक मंत्र कहते हैं। और उन्हीं का मंत्र, जैसे दूध स्नान कराना हो तो आप इस मंत्र को पढ़िएगा तो आप वैदिक कहलाइएगा। इस मंत्र के द्वारा आप पूजा अनुष्ठान कराइएगा तो आप वैदिक कर्मकांड कहलाइएगा। और इस मंत्र के द्वारा मतलब उसी में सम्मोहित रहता है तो यहाँ से करा देना चाहिए दूध स्नान। दूध स्नान का ये सब मंत्र हो गया। और जिस भगवान का पूजन कराते हैं तो ओम भूर्भुवः स्वः गणेश अंबिका भ्याम नमः पय स्नानम समर्पयामि। गणेश जी का पूजा करा रहे हैं तो गणेश अंबिका संयुक्त रूप से गणेश अंबिका भ्यो नमो नमः कह देना चाहिए। फिर दधिक स्नान है। दधिक स्नान करने के लिए ये सब मंत्र का पाठ करें। आइए अब दधि स्नान कराने का मंत्र पिछले पन्ना में हम आपको दिखला दिए हैं। और अब घृत मतलब होता है घी। घी से स्नान कराने के लिए वैदिक मंत्र और ये मंत्र दोनों मंत्र, दोनों वैदिक मंत्र आपको बतला दिया गया है। इस मंत्र से आप घृत स्नान कराइए। मधुक स्नान इस मंत्र से के द्वारा कराया जाता है और शक्रा स्नान इस मंत्र के द्वारा कराया जाता है। उसके बाद आ गया पंचामृत स्नान इस मंत्र के द्वारा। पंचामृत स्नान कराकर पुनः गंधोदक स्नान कराने के लिए यह मंत्र का इस्तेमाल करें। सुदुक स्नान कराने के लिए यह सब मंत्र लिखा गया है। सुदुक स्नान मतलब शुद्ध जल से स्नान कराएँ। आचमन करने के लिए ये मंत्र बताया गया है। वस्त्र प्रभु को पढ़ाने के लिए ये इस मंत्र से आप वस्त्र का, वस्त्र प्रभु को समर्पण और वस्त्र समर्पित करें। फिर उसके बाद जब वस्त्र दे दे, वस्त्र के बाद आचमन दिया जाता है, उसके लिए इस मंत्र का उपयोग करें। उपवस्त्र प्रभु को समर्पित करें तो इस मंत्र के द्वारा उपवस्त्र दें। उपवस्त्र देने के बाद पुनः आचमन दिया जाता है, उसके लिए आचमन दें। फिर उसके बाद वस्त्र देकर यगो पवित्र दें। यगो पवित्र के लिए यह मंत्र बतलाया गया है। और उसके बाद यगो पवित्र अगर देते हैं तो उसके बाद आचमन दे दें, पुनः आचमन दें। उसके बाद चंदन लगाएँ। चंदन के लिए यह मंत्र बतलाया गया है। चंदन लगाने के बाद चंदन चढ़ा दें। उसके बाद चंदन अर्पित करने के बाद अक्षत पुनः लेकर इन मंत्रों से पढ़कर अक्षत इन मंत्रों को पढ़कर अक्षत पुनः चढ़ाएँ, पुष्पमाला चढ़ाएँ, पुष्पमाला समर्पित कर दें, उसके बाद दुर्वा चढ़ाएँ। ये आपकी पूजन विधि जो एक नियम होता है कैसे पूजा करना चाहिए, पार्ट टाइप मतलब स्टेप बाय स्टेप बतलाया जा रहा है इस किताब के माध्यम से। पुष्पमाला दे दें, पुष्पमाला के बाद दुर्वा चढ़ा दें इस मंत्र से। दुर्वा चढ़ाने के बाद आप उसके बाद सिंदूर चढ़ाएं, सिंदूर अर्पित करें। अर्पित करने के बाद अपीर, गुलाल आदि नाना परिमल द्रव्य जो भी हो वे अर्पित भगवान को समर्पयामी कर दें, गणेश अंबिका भगवान को। फिर उसके बाद सुगंधित द्रव्य जो हो वे सुगंधित द्रव्य अर्पण करें। फिर उसके बाद धूप से प्रभु को धूप दिखाएं। उसके बाद दीप जलाकर प्रभु के दीप दिखाएं। दीप जलाकर इन इस मंत्र को पढ़कर प्रभु को दीप दिखाएं और उसके बाद हस्तलाक्ष हस्त प्रलाक्षण कर लें। ओम ऋषि केशाय नमः कहकर दोनों हाथ को धो लें और उसके बाद नैवेद्य को गंध आच्छादित करें। जल से उस नैवेद्य को चारों तरफ निकाल घेर कर प्रभु के सामने रख दें। भगवान को भोग लगाएं इस मंत्र को पढ़कर। उसके बाद नैवेद्य निवेदित करें। उसके बाद जल को समर्पित कर दें। जल उसके बाद गिरा दें। उसके बाद करो। फिर दोनों हाथों की अनामिका उंगली से मल्या चंदन समर्पित करें भगवान को। ऋतु फल चढ़ाएं, ऋतु फल अर्पित करें, तांबुल चढ़ाएं, लौंग सुपारी तथा तांबुल मतलब पान के पत्ता में रखकर लौंग सुपारी ये सब भगवान के इलायची ये सब जो हो उनके श्री चरणों में रखें। दक्षिणा चढ़ा दें। यह सब मंत्र बतलाया गया है। इस मंत्र के द्वारा आप सभी कर्मकांडी और द्रव्य दक्षिणा समर्पित कर दें। उसके बाद आरती, ये सब पूजा जब हो जाए तो उसके बाद आरती के लिए इस मंत्र, वैदिक मंत्र बतलाया गया है। इस मंत्र से आरती करें, कपूर की आरती करें। आरती के बाद जल गिरा दें। आरती हो जब हो जाए तो आरती करने के बाद जल गिरा दें, पुष्पांजलि दें। इन मंत्रों के द्वारा पुष्पांजलि करें। फिर पुनः एक बार ये सब मंत्र पढ़कर प्रभु को पुष्पांजलि अर्पित करें और प्रदक्षिणा करें। प्रदक्षिणा करें। प्रदक्षिणा करने के बाद विशेषा अर्घ दें। ताम्रपात में जल, चंदन, अक्षत, फूल, फल, ध्रुवा और दक्षिणा रखकर अर्धपात को हाथ में लेकर निम्नलिखित मंत्र से विशेषा अर्घ दें। उसके बाद प्रार्थना करें भगवान गणेश का। प्रार्थना करने के बाद प्रार्थना करने के बाद प्रभु को साष्टांग नमस्कार करके ऐसा जब पूरा पूर्ण विधि पूर्वक इस तरह अगर पूजन आपका हो जाए तो भगवान को ऐसा कहकर समस्त पूजन कर्म को भगवान को समर्पित कर देना चाहिए तथा साष्टांग नमस्कार करना चाहिए। और पुनः नमस्कार करके अपने बड़ों का आशीर्वाद लेना चाहिए। यह पूजा विधि बतलाया गया है। गणपति और गौरी जी का पूजन विधि हम आपको स्टेप बाय स्टेप कैसे किन मंत्रों का इस्तेमाल कर कर आप पूजा कर सकते हैं। और यहाँ पे लास्ट में देखिएगा, किताब के लास्ट में लिखा हुआ है कि अंचल प्रतिमा का विसर्जन नहीं किया जाता है। मतलब जो प्रतिमा अंचल हो उसे विसर्जन नहीं करना चाहिए, किंतु अवा अवाहित एवं प्रतिष्ठित देव प्रतिमाओं का विसर्जन करना चाहिए। और जो अवाहित हो एवं प्रतिष्ठित देव प्रतिमा हो, उसे आप विसर्जन कर दें। प्रेम से बोलिए, श्री हरि। इस तरह आप पूजन करें, धन्यवाद। और ये सब जो मंत्र है, इस मंत्र को हम आपको अगले वीडियो में स्टेप बाय स्टेप पढ़कर सुनाएँगे और इसे हम समझाने की पुनः कोशिश किया जाएगा। और जब तक अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इस चैनल को सब्सक्राइब करें, अधिक से अधिक मात्रा में शेयर करें, लाइक करें, जो भी आपकी राय हो उसे कमेंट बॉक्स में अवश्य प्रदान करें। जय श्री कृष्णा।